Hey everyone, this is Doctor Anjali. Welcome back to my YouTube channel. I hope guys are doing good today. तो दोस्तों आज हम बात करेंगे testosterone लेवल के बारे में, यानी कि जो testosterone harmon होता है वो male का स्पेसिफिक harmon होता है जो मेल्स के विगर वाइटलिटी के लिए, उनके स्ट्रेंथ के लिए, उनके स्टेमिना के लिए, उनकी मसल बिल्डअप के लिए बहुत इंपॉर्टेंट harmon होता है। दोस्तों अगर ये testosterone लेवल की जो है मेन के अंदर डिफिशियंसी जाती है तो तमाम हमें जो है मेन को लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे उनमें मस्कुलर पावर बहुत वीक हो जाएगी, साथ ही साथ उनके स्ट्रेंथ की कमी हो जाएगी, उनके अंदर स्टेमिना नहीं रहेगा या फिर पावर की कमी हो जाएगी दोस्तों, या फिर चाहे तो दोस्तों उनको बियर्ड के जो हेयर्स होते हैं वो लॉस होने लग जाते हैं, मेल्स हेयर्स होते हैं वो लॉस होने लग जाते हैं, बियर्ड नहीं आती है दोस्तों।
जो हैं
तो तमाम जो है लक्षण हमको देखने को मिलते हैं अगर उनको मेल्स के अंदर testosterone की डिफिशियंसी हो जाती है या फिर उनकी लेवल नॉर्मल से कम हो जाती है।
आज
इस वीडियो में मैं आपको टॉप फाइव ऐसे तरीके बताऊंगी जिससे आप naturally testosterone लेवल जो है मेन के अंदर वो बूस्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ उनको बूस्ट करने में, testosterone लेवल को बूस्ट करने में पांच तरीके बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं। तो ये आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो आप इसे अंत तक ज़रूर देखिए दोस्तों। तो चलिए इसे शुरू। जो testosterone harmon होता है नॉर्मली ये तीस की एज तक तो ये बढ़ता है, इसकी लेवल बढ़ती है शरीर में, इसका प्रोडक्शन, इसका सिक्रेशन जो होता है वो बढ़ा बढ़ता है, यानी कि टेस्टिस इसको भरपूर मात्रा में प्रोडक्ट करती हैं।
दोस्तों
बट तीस की एज के बाद पचास और या साठ की एज तक इसकी धीरे धीरे इसकी जो प्रोडक्शन होता है वो धीरे धीरे कम होने लग जाता है दोस्तों, जिस वजह से मैन के अंदर बहुत सारे तमाम जो है लक्षण देखने को मिलते हैं। तो आ, क्या होता है ना, उनके इंजेक्शंस लेने लग जाते हैं उनकी मस्कुलर बॉडी या बिल्डअप करने के लिए, तो उससे हमको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, जैसे कि हमें हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो सकती है दोस्तों।
टेस्ट दोस्तों
तो ये एक बेटर सॉल्यूशन नहीं होता है।
और है
फ्रेंड्स, ये जो testosterone harmon होता है ये आजकल की जो लाइफस्टाइल हो गई है, यानी कि जैसे सेडेंटरी लाइफस्टाइल हो गई है, बहुत ज़्यादा बैठे वाला काम है, एक्सरसाइज बिल्कुल नहीं करते हैं, तो और साथ ही साथ जो फूड है वो हम बैलेंस डाइट प्रॉपर नहीं कर पाते हैं, बहुत ज़्यादा जंक फूड खाते हैं, अल्कोहल का कंजप्शन करते हैं, स्मोकिंग अगर आप करते हैं, साथ साथ जितनी भी ये जंक फूड्स होते हैं, जितने भी ऑयली फूड्स होते हैं, स्पाइसी फूड, मसालेदार वाला खाना दोस्तों, ऑयली फूड्स, ये सारे ही जो हमारी लाइफस्टाइल डाइट रेजिमेंट जो आजकल चेंज हो गया है दोस्तों, इस वजह से यही एक कॉमन वजह है जिस वजह से testosterone की harmon की जो लेवल है वो धीरे धीरे मैन के अंदर कम बात करते हैं।
होने लग गई
ऐसे पांच तरीके मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले तो है आपको अपनी डेली रूटीन में जो है अश्वगंधा जो होती है, ये एक homeopathic medicine है दोस्तों, बहुत ही अच्छा काम करती है, या फिर अश्वगंधा का पाउडर भी अवेलेबल होता है, तो आप ये अश्वगंधा को ज़रूर जो है शामिल कीजिए। तो ये आपकी एनर्जी को बूस्ट करने में, आपके स्टेमिना को बूस्ट करने में, साथ ही साथ आपकी testosterone लेवल जो होती है दोस्तों उसको शरीर का शरीर में उसका प्रोडक्शन बढ़ाने में बहुत मददगार काम करता है।
फ्रेंड्स है
मार्केट में अश्वगंधा का पाउडर भी अवेलेबल है, अगर आप पाउडर लेते हैं तो भी ठीक है। अगर आप homeopathic medicine लेते हैं, homeopathic medicine भी दोस्तों अश्वगंधा क्यू यानी कि अश्वगंधा मदर टिंचर के फॉर्म में प्रेजेंट होती हैं, इसका भी आप यूज़ कर सकते हैं अपनी testosterone लेवल को बढ़ाने में, बूस्ट करने में। दोस्तों अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो इसकी मैंने सेपरेट वीडियो अपलोड करी है, उसको आप ज़रूर जो है देखिए, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी अश्वगंधा मेडिसिन के बारे में, तो उसको भी आप ज़रूर जो है उस वीडियो को देखिए, उसमें जैसा बताया है वैसे आप लीजिए दोस्तों। तो अश्वगंधा भी आपके testosterone को बूस्ट करने में बहुत ही अच्छा काम।
सेकंड बहुत डी
फ्रेंड्स विटामिन इंपॉर्टेंट रोल है हमारे testosterone को बूस्ट करने में, तो विटामिन डी की शरीर में कमी नहीं होना चाहिए। विटामिन डी आप नॉर्मली जो है आप सन के एक्सपोजर में जाइए, धूप की किरणें स्पेशली जो सुबह सुबह वाली होती हैं और जो इवनिंग वाली होती हैं वो सबसे बेस्ट टाइम। थर्ड जो दोस्तों होता है वो टेंशन लेने की वजह से, यानी कि स्ट्रेस और टेंशन आप बहुत ज़्यादा लेते हैं तो उस वजह से भी दोस्तों कॉर्टिसोन नाम का एक कॉर्टिसोन नाम का एक शरीर में harmon बढ़ने लग जितना एक जो है कॉर्टिसोन harmon रिलीज होता है उतना ही जो है हमारे testosterone जो harmon होता है उसकी लेवल घटने लग जाती है दोस्तों।
होता है स्ट्रेस है हार्मोन है और जितना
तो आप स्ट्रेस बिल्कुल भी मत लीजिए, माइंड को बिल्कुल रिलैक्स रखिए, मेडिटेशन कीजिए, प्रॉपर योगा मेडिटेशन ज़रूर दोस्तों।
ज़रूर कीजिए,
आप वर्कआउट ज़रूर कीजिए, यानी कि एक्सरसाइज ज़रूर कीजिए, क्योंकि एक्सरसाइज करने से, वर्कआउट करने से आपका और मेडिटेशन करने से दोस्तों आपकी बॉडी जो है वो बिल्डअप होती है। साथ ही साथ आप वेट ट्रेनिंग ज़रूर कीजिए, यानी कि आपके वज़न जो है आप लिफ्टिंग कीजिए, आप एक्सरसाइज प्रॉपर जिम वगैरह कीजिए, तो उससे भी क्या होता है कि testosterone के लेवल जो है आपके शरीर में बढ़ती है।
इसलिए है
आप एक्सरसाइज वर्कआउट को भी अपनी डेली लाइफस्टाइल में ज़रूर शामिल कीजिए। साथ ही साथ फ्रेंड्स आप जो है अपनी डाइट को प्रॉपर कीजिए, यानी कि अपनी जो लाइफस्टाइल में जो अपना आप खाना लेते हैं प्रॉपर, तो उसको थोड़ा सा जो है आप proper balance diet food eat कीजिए। जितनी भी बाहर की चीज़ें हैं, जंक फूड हो गया है, तला गला चीज़ें हो गया है, मैदे से बनी हुई जितनी भी चीज़ें हो गई हैं, या फिर जितने भी ऑयली चीज़ें हो गई हैं, फैटी फूड्स आइटम जितने हो गए हैं, उनको आप जितना अवॉइड करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। पर दोस्तों हेल्दी खाना खाइए जिसमें जिंक की मात्रा भरपूर हो, विटामिन डी की भरपूर मात्रा हो दोस्तों।
प्रॉपर
साथ ही साथ आप प्रॉपर जो है डाइट के साथ साथ जो है दोस्तों आप ग्रीन वेजिटेबल्स डाइट में शामिल कीजिए, हरे पत्तेदार वाली सब्जियां हैं उनको आप ज़रूर शामिल कीजिए। साथ ही साथ आप एग, अगर आप नॉनवेज हैं तो आप एग, मीट, इन सब का सेवन भी आप कर सकते हैं दोस्तों।
सकते हैं
आप घी हो गया है, चाहे आप मिल्क का सेवन भी ज़रूर कीजिए, अपने मिल्क को भी आप डेली रूटीन में शामिल कीजिए। प्रॉपर जो है बैलेंस डाइट से भी आपका जो है नॉर्मल testosterone लेवल जो है वो बूस्ट होता है। साथ ही साथ फ्रेंड्स अब आपको क्या नहीं खाना है, आपको शुगरी फूड जितने भी होते हैं, यानी कि जिसमें शुगर कंटेंट ज़्यादा होता है, तो उसको थोड़ा अवॉइड कीजिए।
है
साथ ही साथ अल्कोहल का कंज्यूशन करते हैं तो उसको अवॉइड कीजिए, स्मोकिंग करते हैं तो उसको भी आप अवॉइड कीजिए।
पूरी
स्लीप को आप पूरा एट आवर्स की कंप्लीट कीजिए, यानी कि नींद पूरी होना भी बहुत ज़रूरी है testosterone लेवल को बूस्ट करने में दोस्तों। तो आप नींद को भी पूरी करिए, स्ट्रेस वगैरह थोड़ा कम करिए, तो इससे भी आप जो है naturally जो है testosterone लेवल को आप बूस्ट कर सकते हैं। अश्वगंधा जो मैंने आपको मेडिसिन बताई है दोस्तों, इसका भी आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छी मेडिसिन है, आपकी testosterone लेवल को बूस्ट ज़रूर इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इजीली अवेलेबल है।
तो आप करने में
अगर आपसे लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दी है दोस्तों, तो उस वीडियो को ज़रूर चेकआउट कीजिए। आप नियरेस्ट होम्योपैथिक शॉप से या फिर आप ऑनलाइन भी इसे ऑर्डर कर सकते हैं। एस बी एल कंपनी की ले सकते हैं, शॉबे की भी आप इसे परचेस कर सकते हैं दोस्तों। थर्टी एम एल भी परचेस कर सकते हैं, साथ साथ हंड्रेड एम एल में भी आप इसका परचेस कर सकते हैं। कैसे लेना है वो मैंने आपको अश्वगंधा जो मेडिसिन का वीडियो अपलोड किया है उसमें मैंने आपको प्रॉपर से बताया है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आज वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ और आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। अगर आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। नीचे लाइक का बटन है उसे भी आप ज़रूर प्रेस कर दीजिए और पास में शेयर का बटन है उसे भी आप दबा के ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली मेम्बर्स रिलेटिव के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Till then keep smiling and जय हिंद।